संवीदा नीती लागू कराने के लिए संवीदा स्वास्त कर्मिचारियों का अंदोलन लगा तारजवारी है साथ दिन तक काली पट्टी बांध कर काम करने वाले संवीदा स्वास्त कर्मिचारियों ने गुरुवार को सामुहिक अभुकाश लिया प्रदेश के सभी जिलों में सम्वीदा स्वास्त कर्मियों ने मुख्य मंत्री के नाम क्या पंसौपा वर्ष 2013 से सम्वीदा स्वास्त कर्मियों का अंदोलन चारी है पिछले साथ दिनों से सम्वीदा स्वास्त कर्मचारियों ने काली पट्टी बांध कर आंदोलन किया था गुरुवार को सम्वीदा स्वास्त कर्मियान वे सामुह कवकाश लेते हुए राजिस सरकार के खिलाफ प्रदर्फरन किया आंदुलन कारियों के अनुसार राज्यस सरकार ने सम्विदा नीती तयार कर ली है लेकिन उसे अब तक लागू नहीं किया गया है हमारी मांग नीती को लागू कराना है यदि हमारी मांग पूरी नहीं कि गई तो अनिश्वत काली इन हरताल करेंगे जिसके चलते प्रदेश के स्वास्त सेवा है पूरी तरह से ठप हो जाएंगे हमार संबिदा स्वास करमचारियों का जो मुद्द चला रहा है सन 2013 से चला रहा है 2013 से लगा तार आंदूलन हो रहे हैं इन आंदूलनों के पश्षात मानिय सिवराज सिंग जी ने एक 5 जून 2018 की निती बनाई जिसे संबिदा निती का गया वो 2018 के बाद जब संबिदा निती बन गई है तो आज 5 साल होने के छे साल होने के बाद भी 2022 तक वो निती लागू नहीं हो पाई इसी तारतम में संबिदा स्वास करमचारी संग्ठन ने एक आंदूलन किया और उस आंदूलन के दोरान प्रवुराम चौधरी जी से मुलाकात हुई जो की वर्तमान स्वास मंत्री हैं उन्होंने एक महीने का समय मंगा 30 दिन का समय मंगा कि 30 दिन में वो संबिदा निती जो 5 वर्षों से लागू नहीं हुई वो लागू हो जावेगी पूरे 51 जिलों में 32,000 कर्मचारियों ने सामुकी थी अवकास लेकर यहाँ ग्यापन कलेक्टर महोदे तक सोपा सभी जिलों में स्वास्त कर्मी के अनुसार कुरुना काल के दोरान फ्रंट लाइन वर्कर की रूप में समवीदा स्वास्त कर्मियों ने काम किया सरकार की कई योजनाओं का क्रियान वयन हम करते हैं इसके बाबजू सरकार हमारे साथ सौतेला व्योहाद कर रही है दिरू रिपोर्ट अम्पी न्यूस इंद और